Half period zone के इस लेक्चर के हम अब इस फोर्थ पॉइंट पे आ गए हैं। फोर्थ पॉइंट क्या है? इस पूरे वेव फ्रंट एबीसीडी के कारण इस बिंदु P पर परिणामी आयाम क्या होगा। देखिए भाई, अब अगर यहाँ पे रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड पता करना है, परिणामी आयाम पता करना है, तो क्या करना पड़ेगा? पहले वेव फ्रंट के कारण कितना है एम्पलीट्यूड, दूसरे के कारण कितना है, तीसरे के कारण कितना है, चौथे के कारण कितना है, एनवे के कारण कितना है, सबको ऐड करेंगे, वेक्टर एडिशन होगा, तब जाकर के, तब जाकर के इस पर रिजल्टेंट इफेक्ट मिलेगा इस पूरे वेव फ्रंट का। समझ में आ रहा है क्या मैं बोलना चाह रहा हूं? मैं ये कहना चाह रहा हूं कि हमको पहले वेव फ्रंट के कारण एम्पलीट्यूड निकालना पड़ेगा, दूसरे के कारण निकालना पड़ेगा, एनवे के कारण निकालना पड़ेगा, और सबको अगर ऐड कर देंगे उसका वेक्टर एडिशन होगा, तब जाकर के इस पूरे वेव फ्रंट के कारण इस पॉइंट P पर रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड निकलेगा। ये तो एक बात हुई। दूसरा इंपॉर्टेंट चीज ये भी ध्यान दीजिए आप कि अगर पहले वाले वेव यहां रीच होगा, पहला वाला जो वेव यहां पहुंचेगा इस P पॉइंट पर, और ये दूसरा वाला जो वेव पहुंचेगा, वो दोनों एक दूसरे से पाई का कलांतर होंगे। ध्यान रखिएगा, एक वेव यहां से जो वेव निकल करके इस P पॉइंट पे पहुंचेगा और यहां से जो वेव निकल करके यहां पहुंचेगा, इन दोनों में पाई का फेज डिफरेंस होता है। पाई का फेज डिफरेंस मतलब समझते हैं? देखिए, अगर कोई वेक्टर इधर जा रहा है और इसका अगर पाई का फेज डिफरेंस आएगा तो इस वेक्टर का डायरेक्शन ये हो जाएगा, मतलब क्या, पॉजिटिव और ये नेगेटिव होगा। इसका मतलब यहां अगर पहले वाले को आप पॉजिटिव एम्पलीट्यूड लेंगे, पहले वाले के कारण जो P पर एम्पलीट्यूड बनेगा, P पर जो आयाम आएगा, अगर उसको पॉजिटिव कहते हैं आप, तो दूसरे वाले के लिए नेगेटिव कहेंगे आप, तीसरा वाला फिर पॉजिटिव, चौथा वाला नेगेटिव, इस तरीके से होगा। क्यों? क्योंकि आपने कहा है हर जो एरिया होगा, ये वेव फ्रंट में जो एरिया आपने बांटा है, हर एरिया में पाई का फेज डिफरेंस होना चाहिए, और पाई का फेज डिफरेंस होने का मतलब उल्टा हो जाना। अगर वेक्टर पॉजिटिव एक्स में है तो वो नेगेटिव एक्स होगा 180 डिग्री, पॉजिटिव वाई का नेगेटिव वाई होगा, मतलब साइन चेंज हो जाएगा। ये दो बातें हो गई।
क्लियर है ना? क्या क्या बातें हो गई? इसको लिखना भी है आपको, इसको लिखना भी है आपको। क्या लिखेंगे? बिंदु P पर, इस पॉइंट P पर रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड पता करने के लिए हम लोग क्या करेंगे? सबसे पहले हर वेव फ्रंट के कारण पॉइंट P पर एम्पलीट्यूड पता करेंगे and the algebraic sum of all this amplitude is equal to the resultant ABCD. ABCD के कारण P पर आयाम को ज्ञात करने के लिए हमें प्रत्येक अर्ध जोन, अर्धकाल जोन के कारण बिंदु P पर आयाम निकालना होगा और इनका सदिश योग, इनका सदिश योग पूरे वेव फ्रंट, पूरे तरंगाग्र ABCD के लिए P पर आयाम होगा। दूसरा, चूँकि हम जानते हैं, as we all know that the there are pi phase difference between two consecutive wave front, it means, it means their sign must be change. If you say, अगर आप ये कहते हैं कि पहले जोन के कारण यहां आयाम प्लस में है तो दूसरे के कारण माइनस में होगा। क्लियर है बात? क्लियर है बात? तीसरा इंपॉर्टेंट चीज, अब ध्यान दीजिएगा, जैसा कि आप सब जान रहे हैं, जैसा कि आप सब जानते हैं कि यहां से जो वेव निकल के पहुंचा इसके लिए एंगल कम है, फिर एंगल ज्यादा है, इसके लिए बहुत ज्यादा है, इसके लिए बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा मतलब अप्रॉक्स 90 कह दीजिए, बढ़ते जा रहा है। तो एंगल का value, angle of inclination increase हो रहा है। और आपने कहा था, आपको याद होगा, आपका स्टेटमेंट था कि आप रिजल्टेंट जो एम्पलीट्यूड या रिजल्टेंट इफेक्ट निकालेंगे पी पॉइंट पे, वो एंगल बढ़ने के साथ साथ घटता है। क्यों? क्योंकि वो कॉस थीटा का फंक्शन होता है। कॉस जीरो का वैल्यू वन होता है, बढ़ते जाने से कॉस का वैल्यू 90 तक जाके जीरो हो जाता है। मतलब एंगल जितना बढ़ रहा है इस पर एम्पलीट्यूड उतना कम होते जाएगा। लिख लिया? क्या क्या लिखा भाई? रिजल्टेंट निकालना है तो हर आठ, अ, हर एक half period जोन के लिए एम्पलीट्यूड पी पे निकालना पड़ेगा, फिर उनका वेक्टर एडिशन करना पड़ेगा, तब जा करके पी पे एम्पलीट्यूड निकलेगा। दूसरा, दूसरा आपने क्या कहा, इसमें पाई का फेज डिफरेंस होता है, तो अल्टरनेट क्या होंगे इन लोग, माइनस प्लस माइनस प्लस ऐसा दिखेगा। आपको यह भी कहना होगा, क्योंकि हम जानते हैं कि net effect at P, P पर जो परिणामी प्रभाव होता है किसी भी जोन के कारण, वो एंगल ऑफ इंक्लिनेशन पे डिपेंड करता है। मतलब क्या, cos function of angle of inclination पे डिपेंड करेगा। इसका मतलब थीटा का वैल्यू जैसे जैसे बढ़ते जाएगा, इफेक्ट का वैल्यू वैसे वैसे घटते जाएगा। और मैं ये कह रहा हूं कि चूंकि ये बहुत बड़ा है, बहुत बड़ा है मतलब यहां जो एंगल बन रहा है वो अप्रॉक्स यहां आके 90 दिखेगा, ऐसा बड़ा सा, बड़ा सा है इसलिए, ठीक। तो अंतिम वाला जो एंथ वाला है, मां अभी, अभी तो नहीं कहिएगा, लेकिन लास्ट में आप जरूर लिखेंगे इस चीज को कि अंतिम वाले के लिए एंगल अगर 90 डिग्री है तो कॉस 90 जीरो हो जाएगा।
क्लियर है बात? मतलब जैसे जैसे थीटा का मान बढ़ रहा है वैसे वैसे इस पर जो इफेक्ट है जो इनके कारण वो कम होते जाएगा। लिखा इतना? लिख लिया? चलिए अब बात करते हैं net effect at point P निकालना है, ठीक है, निकालते हैं। चलिए पहला जो वेव फ्रंट है उसके लिए P point पे amplitude due to the first, uh, first half period zone due to let, मान लेते हैं, मान लेते हैं due to first half period zone amplitude at P क्या है, M1। Similarly दूसरे अर्धकाल जोन के कारण कितना है M2, तीसरे के कारण कितना है M3, nवे के कारण कितना है Mn। Clear है? क्लियर है? अब, अब एक चीज और ध्यान दीजिएगा, अगर कोई नंबर है, जैसे मैं ये आप लोगों ने क्या कहा था, एक रेडियस कितना लिया यहाँ के लिए b plus lambda by two, दूसरा b plus two lambda by two, तीसरा b plus three lambda by two, चौथा b plus four lambda by two, मतलब एक अंतर कितने का ले रहे हैं, लेमडा बाई टू का। तो एक नंबर सीरीज है मेरे पास one two three four five this this this. तो इस नंबर सीरीज में एक बात आप नहीं कहेंगे, इन सब में एक का डिफरेंस है, तो यहाँ पे भी lambda by two lambda by two lambda by two का डिफरेंस है, कंजिक्यूटिव नंबर्स हैं। तो कंजिक्यूटिव नंबर में ये जो मिडिल नंबर होता है ये इसके दोनों ओर के नंबर के मीन के इक्वल होता है, मतलब two is equal to one plus three by two होता है, राइट ना, राइट ना। इसके हिसाब से, इसके हिसाब से यहां लिखूंगा मैं M two is equal to M one plus M three by two, या इसको मैं ऐसा भी कह सकता हूं M one by two plus M three by two. चलेगा, चलेगा। इसी तरीके से, इसी तरीके से फोर के लिए अगर कहूं तो थ्री प्लस फाइव होगा। इसी तरीके से अगर मैं फोर के लिए कहूं तो इसको आप लोग बोलोगे M three by two plus M five by two. Similarly दो हो गया, चार हो गया, छह के लिए कहूं तो एम सिक्स कितना होगा, तो आप बोलेंगे एम फाइव इसके पहले और इसके पहले एम सेवन बाई टू। ये आप लोग का एक जनरल एजप्शन है, क्योंकि यहां जो जोन है उसका जो पी पॉइंट से डिस्टेंस है वो लेमडा बाई टू के डिफरेंस पे है, है ना? इसका मतलब आपने कहा, इसका मतलब आपने कहा कि approximately this M2 is must be equal to this, M4 is this and M6 is this होगा। क्लियर है? क्लियर है? अब अब आपने कहा इस पे ABCD के कारण इस P पर आयाम निकालते हैं, है ना, ड्यू टू ABCD। अब अगर ड्यू टू ABCD एम्पलीट्यूड पता करना है तो इसके लिए, इसके लिए एक काम करते हैं, यहां लिख देते हैं। क्या लिख दें भाई? Amplitude at P due to ABCD, मान लेते हैं A है, तो A is equal to कितना आएगा? M1। अगर M1 को मैं प्लस में ले रहा हूं तो मैं M2 को माइनस में लूंगा, प्लस M3 प्लस में है तो M4 माइनस में होगा। डाउट तो नहीं हो रहा माइनस में क्यों ले रहे हैं? आपने कहा है ना पहले और दूसरे में पाई का फेज डिफरेंस, तो अगर ये प्लस है तो ये माइनस है, तीसरे और चौथे में भी पाई का फेज डिफरेंस, अल्टरनेट चलते जाएंगे अब, तो ये आ गया। And plus dash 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 कहां तक पहुंच गए, plus minus one to the power n minus one और एम एन। अब इसको समझिए, यही पॉइंट है जिसको आपको ध्यान से समझना है। मैंने यहां क्यों लिखा ऐसा, minus one to the power n minus one मैंने क्यों लिखा? देखिए भाई, एक नॉलेज तो आपको समझ में आ रहा है। ए, जब भी ये, ये आपका नम-, जोन नंबर इवन आ रहा है तो माइनस में है, इवन वाला माइनस में है, मतलब अगर एन इवन लेंगे तो यहां नेगेटिव आना चाहिए। एन अगर इवन लेंगे, इवन मतलब दो लिया तो दो की घात, सॉरी माइनस वन की घात टू माइनस वन, तो कितना आएगा, minus one to the power one, यानी कि ये कितना आ जाएगा, ये कितना आ जा रहा है माइनस में, प्लस माइनस का माइनस होगा। और अगर इसी को आपने अगर ऑड लिया, ऑड मतलब क्या लिया, वन लिया, तो वन मत लीजिए, वन माइनस वन तो जीरो ऑटोमेटिक समझ में आएगा। ऐसा करते हैं थ्री लेके देख लीजिए, थ्री अगर लिया तो कितना आ जाएगा, देखिए three minus one minus one to the power three minus one, यानी कि minus one square, minus one का स्क्वायर मतलब प्लस। क्लियर है बात? तो मैंने इसको अपने इस कॉन्सेप्ट के बेस पे minus one to the power n minus one M N लिखा है। क्लियर है? आशा इसमें डाउट नहीं हो रहा होगा आपको। अब क्या करते हैं, अब इनकी वैल्यू सब्सटीट्यूट करते हैं। चलिए A equals to M one, M two की वैल्यू रखिए, M two का वैल्यू है एम वन बाई टू और M three by two plus M three minus M four. अब इसको मैं कहाँ लिखूं जी, थोड़ा टेढ़ा करके इधर लिख दूंगा। और M three minus M four, M four कितना है, फोर के पहले three, M three by two और बाद में five, M five by two plus M four के बाद कितना आएगा एम फाइव, उसके बाद आएगा एम सिक्स माइनस में एम सिक्स, एम सिक्स के लिए क्या लिखेंगे आप, M five by two, M seven by two up to dash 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 plus minus one to the power N minus one, और यहां लिख देते हैं अभी, अब लास्ट वाला है इसलिए ई एन। अब इसके बाद इसको सिंपल करते हैं, M one minus M one by two plus minus का minus M three by two plus M three minus M three by two plus, plus क्यों भैया, माइनस ना, प्लस माइनस का minus M five by two plus M five minus M five by two, फिर minus M six by M seven by two plus M seven minus M seven by two and dash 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 dash, यहां बच जाएगा minus one to the power N minus one E N. आगे गए तो अब ध्यान दीजिए, M one minus M one by two, M one में से एम वन बाई टू अगर माइनस होगा तो आपको बचेगा एम वन बाई टू, ठीक है। अब यहां देखिए भाई, M three by two minus में है और एम थ्री बाई टू भी माइनस में है, तो ये दोनों M three by two, M three by two होके क्या बन जाएंगे, माइनस एम थ्री। आधा एम थ्री और आधा एम थ्री ऐड होंगे तो पूरा एम थ्री बचेगा माइनस में, और इस पूरे एम थ्री के साथ कैंसिल हो जाएगा, तो ये, ये और ये कैंसिल हुआ, वैसे ये, ये और ये कैंसिल होगा। क्लियर है ना, क्लियर है ना। अब यहां लास्ट देखिए, शुरू वाला बचेगा और इधर के पूरे मिडिल के टर्म कैंसिल हो गए और लास्ट वाला बचेगा। लास्ट वाला क्या बचा, minus one N minus one और E N by two. Clear है, क्लियर है। अब अगर n, when n equals to even, अगर n even है तो a का वैल्यू होगा, a का वैल्यू होगा m one by two, even हो गया मतलब टू हो गया, तो टू माइनस वन, तो minus one to the power one यानी कि प्लस माइनस का minus E N by two होगा। इसी को अगर लिखिए, यदि इफ लिख दो यार, वेन मत करो, If, if n equals to odd है, ऑड है तो ए का वैल्यू कितना होगा जी, M one by two, odd में थ्री ले लीजिए इसको अगर, तो थ्री माइनस वन यानी कि टू माइनस वन का पावर टू कितना होगा, प्लस में आएगा, तो plus E N by two. अब चूँकि ये बहुत बड़ा वेव फ्रंट है, बहुत बड़ा वेव फ्रंट है और ये आखिरी वेव जोन है आपका, इसके लिए एंगल जो होगा वो मैक्सिमम बनेगा। मैक्सिमम बनेगा मतलब इसका जो वैल्यू है, अरे यार ई एन क्यों लिख रहा हूं मैं, इसको एम एन कर माने थे ना हम लोग, तो ई एन कहाँ लिखे हैं, एम एन, एम एन, इस ई एन को नहीं, ई एन नहीं माने है ना, एंथ के लिए तो एम एन लिखा है आपने, तो यहाँ एम एन लिखिए ना, एम एन बाई टू, ये एम एन हुआ, तो ये अगर ऑड है तो M N by two, even है तो M N by two, minus में और प्लस में। हाँ, अब मैं ये कह रहा था क्योंकि इसका मान बहुत ज्यादा है, इसके लिए झुकाव कोण का मान सर्वाधिक है और झुकाव कोण का मान सर्वाधिक होने से एम्पलीट्यूड का मान घटता है। मतलब इन, इन एंगल ऑफ इंक्लिनेशन जैसे जैसे बढ़ रहा है, एंगल ऑफ इंक्लिनेशन जैसे जैसे बढ़ेगा एम्पलीट्यूड वैसे वैसे कम होगा। तो ये लास्ट वाला लगभग जीरो होगा। लास्ट वाला इसके लिए इंक्लिनेशन मैक्सिमम है, और अगर इसके लिए इंक्लिनेशन मैक्सिमम है तो ये जो नंबर है लास्ट वाला वो अप्रॉक्स जीरो हो गया। और when approx zero तो रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड दिख रहा है आपको एम वन बाई टू के equal, M one by two के इक्वल। इसका मतलब क्या, इसका मतलब क्या, इंटेंसिटी और एम्पलीट्यूड एट पॉइंट पी, ध्यान दीजिएगा, amplitude at point P due to ABCD is proportional to, is proportional to, uh, the amplitude at point P due to ABCD is proportional to or is equal to the M1 by 2. और अगर मैं इंटेंसिटी पूछूँ आपसे, इंटेंसिटी का मतलब कितना होता है, ए स्क्वायर, तो इंटेंसिटी का मान कितना लिखेंगे आप, एम वन का स्क्वायर बाई फोर। मतलब क्या, मतलब क्या, the intensity at point P due to ABCD is proportional to the square of the amplitude of first zone.
क्लियर है बात? ठीक है, इसका मतलब P point पे जो इंटेंसिटी आ रहा है, P point पे इंटेंसिटी वन फोर्थ हो रहा है due to the, due to the first half period zone alone, अकेले ही फर्स्ट half period zone के कारण आयाम के वर्ग के वन फोर्थ के बराबर होगा P बिंदु पर तीव्रता ABCD के कारण। पूरे तरंगाग्र ABCD के कारण P पर तीव्रता, P पर तीव्रता पहले अर्धकाल जोन के कारण आयाम के वन फोर्थ के इक्वल होगा, एक चौथाई के बराबर होगा। क्लियर है बात? ऐसा क्यों हुआ? तो कहते हैं एंगल ऑफ इंक्लिनेशन पे भी इफेक्ट डिपेंड करता है, और एंगल जैसे जैसे बढ़ेगा, जैसा जैसा बढ़ रहा है, तो वैसे वैसे एम्पलीट्यूड कहिए या तीव्रता का मान कम होते जाएगा। ठीक है, ये था half period zone method का कंप्लीट एक्सप्लेनेशन। पहले दिन में हम लोग फ्रेस्नेल एब्जॉर्प्शन पे बात किए थे, दूसरे दिन पे हम लोगों ने इसके इफेक्ट को पता किया था इस पॉइंट पी पे, और आज ये लास्ट हो गया इनका रिजल्टेंट इफेक्ट निकाल लिए at point P due to the wave front A B C D. ठीक है।